दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। दोस्तों, यहाँ पर नोबेल प्राइज के जो विनर्स हैं उनकी घोषणा कर दी गई है और आज फिजिक्स के क्षेत्र में यहाँ पर नोबेल प्राइज विनर्स की घोषणा की गई है। यहाँ पर आप तीन व्यक्तियों को देख पा रहे हैं जिन्हें फिजिक्स के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला है। तो यह है पियरे ऑगस्टिनी, फेरेंस क्राउसस और एनी हुलियर। इन तीन व्यक्तियों को भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला है। अब आइए समझते हैं कि भौतिकी के क्षेत्र में इन्हें पुरस्कार क्यों मिला है और ये किस देश से बिलोंग करते हैं, पूरी डिटेल्स एनालिसिस यहाँ पर हम करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर ये जो तीन व्यक्ति हैं इन्होंने इलेक्ट्रॉन्स पर स्टडी की है। इलेक्ट्रॉन्स तो आप जानते हैं एटम का जो पार्ट है, एटम का एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है, वो है इलेक्ट्रॉन्स। तो इलेक्ट्रॉन्स की इन्होंने स्टडी की है, जिसके बाद आधुनिक जो दुनिया है उसमें और भी इन्वेंशन किए जा सकते हैं और भी यहाँ पर हमें इन्वेंशंस मिल सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स की स्टडी के लिए इन्हें यह खिताब दिया गया है, ये बात आपको याद रखनी है। देखिए पियरे ऑगस्टिनी की हम बात करें तो ये ट्यूनेशिया देश को बिलोंग करते हैं और फेरेंक क्राउस ये हंगरी देश को बिलोंग करते हैं और एने हुइलर ये फ्रांस देश को बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पर इन तीन विनर्स को आप देख पा रहे हैं और ये इनके एजुकेशन है जो यहाँ पर लिस्टेड है। दोस्तों यहाँ पे हम समझते हैं कि इसमें इनको कितनी प्राइस मिली है। तो देखिए अभी अमाउंट प्राइस को बढ़ा दिया गया है। अब यहाँ पर जो भी विनर होता है उसे 11 मिलियन, 11 मिलियन स्वीडिश क्रोनर यहाँ पर प्राइज अमाउंट मिला है इन तीन व्यक्तियों को। लेकिन ये जो प्राइज होगा इन्हें इक्वली शेयर करना पड़ेगा, क्योंकि मैक्सिमम तीन लोग हो सकते हैं, किसी एक प्राइज के जो विनर होते हैं वो मैक्सिमम तीन व्यक्ति हो सकते हैं। तो यहाँ पर फिजिक्स के क्षेत्र में तीन व्यक्तियों को मिला है तो इन्हें इक्वली इस प्राइज मनी को डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ पर एनी हुलियर की बात कर लेते हैं। तो एनी हुलियर जो है ये फिजिक्स के फील्ड में नोबेल पुरस्कार जीतने वाली पांचवी महिला बनी है। और अब तक अगर आपसे पूछा जाए कि फिजिक्स के क्षेत्र में कितने लोगों को पुरस्कार दिया जा चुका है तो ऐसे 119 पर्सन हैं, 119 लोग हैं जिन्हें फिजिक्स के क्षेत्र में पुरस्कार दिया जा चुका है, अवार्ड किया जा चुका है। दोस्तों यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स के बारे में तो आप सभी जानते थे, लेकिन आखिर इन्होंने कुछ अलग क्या किया जिसकी वजह से इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला है। तो दोस्तों इलेक्ट्रॉन की स्टडी में जो बहुत ही माइनर, बहुत ही माइन्यूट जो रेज निकलती हैं, सूक्ष्म किरणें निकलती हैं, उसको इन्होंने स्टडी किया है। जब इलेक्ट्रॉन मूवमेंट करता है, जब इलेक्ट्रॉन अपना लेवल बदलता है, आपने पढ़ा होगा, तो उस समय उसके उस वो एनर्जी रिलीज करता है, ठीक है। तो एनर्जी जब वो रिलीज करता है तो उसमें बहुत सारी रेज निकलती हैं और वो बहुत कम समय में ट्रैवल करता है, बहुत आप कह सकते हैं एटो सेकेंड्स में ट्रैवल करता है। तो जब इलेक्ट्रॉन एक ऑर्बिट से दूसरे ऑर्बिट में जाता है तो एनर्जी लेवल बदलाव होता है और इस बदलाव को समझने के लिए लाइट की एटो सेकेंड पल्स की मदद ली जाती है। तो ये एटो सेकेंड्स क्या होता है इसे हम समझते हैं। तो एक एटो सेकेंड होता है ten the power minus eighteen, ठीक है, यानी यहाँ पर आप अगर जीरो को गिने one two three four five six, ये अठारह तक जाएगा। यानी एक सेकंड में आपको ten the power minus eighteen second पे कैलकुलेट किया जाता है। और इतनी अगर किसी हमने स्टडी कर ली तो हम पूरे यूनिवर्स की स्टडी कर सकते हैं। तो इतने कम समय में, इतने कम समय में इलेक्ट्रॉन मूवमेंट करता है, आप सोच पा रहे हैं। तो ये इन्होंने डिस्कवर किया जिसकी वजह से आने वाले समय में हमारे और भी डायमेंशन खुल जाएंगे। ठीक है, तो इतने एटो सेकेंड्स में एक सेकेंड पूरा होता है। यहाँ पर आप इसकी वैल्यू देख पा रहे हैं एक एटो सेकेंड की वन अपॉन वन वन, यहाँ पर एटीन जीरो लगे हुए हैं, इतने पार्ट्स होते हैं। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर जब इलेक्ट्रॉन्स मूवमेंट करता है तो एनर्जी लेवल चेंज होता है और एनर्जी चेंज की स्टडी में हमें मदद मिलेगी इनकी डिस्कवरी में। तो दोस्तों इलेक्ट्रॉन्स की जो दुनिया है, इलेक्ट्रॉन्स की जो वर्ल्ड है, उनका चलना फिरना या खिंचाव, इन सबको समझना इतना आसान नहीं होता, लेकिन इस डिस्कवरी के बाद हम इसे बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं और भविष्य में चीजें डेवलप हो सकती हैं। खासकर मेडिकल डायग्नोसिस में इस डिस्कवरी का इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों आपने समझ लिया कि जो Physics के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किसे मिला है और यहाँ पर वो किस देश को बिलोंग करते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आपने समझा है। अब यहाँ पर मैं आपको अल्फ्रेड नोबेल के बारे में बताता हूँ। ठीक है, अल्फ्रेड नोबेल जिनके नाम पर यहाँ पर बहुत सारे पेटेंट्स थे। अठारह सौ पंचानवे में, ये 1895 की बात है, जब वो अपनी वसीयतनामे पर सिग्नेचर कर रहे थे तो इन्होंने ये तय किया कि जो इनका जो इन्होंने पूरे जीवन अपना पैसा कमाया है तो उस पैसे को वो बैंक में सेव करेंगे और बैंक में जो भी इंटरेस्ट मिलेगा वो नोबेल प्राइज के रूप में दिया जाएगा। हर साल ऐसे वैज्ञानिकों को चुना जाएगा जो बहुत ही प्रतिभाशाली होंगे, जो देश और दुनिया को बदलाव, बदलाव लाने के लिए कार्य करेंगे, उनको पुरस्कार दिया जाएगा। तो नोबेल प्राइज जब शुरुआत में दिया जा रहा था तो physiology, medicine, physics और केमिस्ट्री क्षेत्र में दिया जा रहा था। बाद में इसमें शांति भी इंक्लूड किया गया और फिर अर्थशास्त्र के क्षेत्र में पुरस्कार देना स्टार्ट किया गया। 1921 से लेकर नाइनटीन 2021 तक हम बात करें तो मैंने आपको बताया अब तक 119 नोबेल प्राइज दिए जा चुके हैं Physics के क्षेत्र में। ठीक है, तो Physics के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार आपको समझ में आया होगा। 1916, 31, 34 और 40, 41 और 42 में Physics का नोबेल प्राइज नहीं दिया गया। आपको कारण पता होगा कि 1916 में चल रहा था वर्ल्ड वॉर फर्स्ट और 1931 में ग्रेट डिप्रेशन चल रहा था, तो 1940-41 में भी यहाँ पर वर्ल्ड वॉर चल रहा था। इस वजह से उस समय नोबेल प्राइज नहीं दिए गए Physics के क्षेत्र में। ठीक है, जो भी नोबेल पुरस्कार देना होता है उसके लिए एक फाउंडेशन बनाई गई जिसे हम बोलते हैं नोबेल फाउंडेशन। तो नोबेल फाउंडेशन यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ये निर्णय करती है कि किसे क्या पुरस्कार देना है, वो नियम बनाती है। ठीक है, अगर किसी कोई भी व्यक्ति उस मेजरमेंट को, उस मापदंड को जो इन्होंने बनाया है, अगर उस पर खरा नहीं उतरता तो उस साल वो पुरस्कार दिए भी नहीं जाते हैं और उसे सेव करके अगले वर्ष दिया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर वर्ल्ड वॉर वन और द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान कम नोबेल पुरस्कार दिए गए, तो हमने आपको बताया था। 2023 के जो फिजिक्स के नोबेल पुरस्कार विजेता वो तो मैंने आपको बता दिए। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि लास्ट ईयर 2022 में फिजिक्स का नोबेल प्राइज किसे मिला था, तो भी तीन व्यक्ति थे, इनका नाम है Alain Aspect, John F Clauser और एंटन जिलिंगर। इन तीनों ने क्वांटम टेक्नोलॉजी में काम किया था, तो क्वांटम क्षेत्र में इन्हें पुरस्कार दिया गया था। दोस्तों यहाँ पर अल्फ्रेड नोबेल पर वापस आते हैं, तो अल्फ्रेड नोबेल के बारे में जब भी बात आती है तो आप जानते होंगे कि इन्होंने डायनामाइट का आविष्कार किया था। ठीक है, लेकिन दोस्तों सच कुछ और है, इनके नाम पर 355 पेटेंट थे। उस समय की बात है, दुनिया के सबसे अमीर, मतलब आवारा अमीर कहे जाते थे, यानी इन्होंने इतने पेटेंट करा लिए थे, आज भी बहुत सारी चीजें जो हैं इन्हीं के नाम पे बिक रही हैं, इन्हीं के नाम पे पेटेंट है। ठीक है, तो 355 पेटेंट अल्फ्रेड नोबेल के नाम पर थे, लेकिन लोग इन्हें डायनामाइट के लिए जानते हैं। अब तक 975 ऐसे पर्सनालिटी हैं, 609 ऐसी संस्थान हैं जिन्हें नोबेल पुरस्कार दिया जा चुका है। अल्फ्रेड नोबेल के बारे में आपको एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट समझने तो आपको लगेगा ये कितना जीनियस व्यक्ति थे ये। इनको स्वीडिश आती थी, इनको इंग्लिश आती थी, जर्मन भाषा आती थी और रूसी भाषा भी आती थी, यानी एक ही लाइफ में इतनी भाषाएं इन्होंने सीखी थी। ठीक है दोस्तों, डायनामाइट का कंस्ट्रक्शन जो है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में इसका इस्तेमाल किया जाता था। तो अल्फ्रेड ने 90 जगहों पर इसकी फैक्ट्री भी खोली थी। बड़े-बड़े माइंस को एक्सप्लोर करना, इंडस्ट्री को सेटअप करने के लिए डायनामाइट का इस्तेमाल किया जाता था। हालांकि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि डायनामाइट का गलत इस्तेमाल किया जाने लगा, लोगों को मारने के लिए हिंसा बढ़ने लगी। तो इस बात से अल्फ्रेड नोबेल का मन बहुत दुखी हुआ और उन्होंने कहा कि मैंने पूरी दुनिया को किस मोड़ पे ला करके खड़ा कर दिया है। तब उन्होंने फैसला किया था कि जो भी उन्होंने प्रॉपर्टी सेव की है उसको पुरस्कार देने के रूप में वो उन सभी प्रतिभाशाली लोगों को देंगे जो हर साल कुछ ना कुछ नया डिस्कवरी करते हैं। ठीक है, तो अभी मैंने आपको वसीयतनामे के बारे में भी बताया था। अब दोस्तों भारत के कौन से ऐसे व्यक्ति जो फिजिक्स के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिल चुके हैं, हालांकि बहुत सारे ऐसी लंबी लिस्ट है, मैं आपको एक वीडियो और भी दूंगा जहां पर बताऊंगा कि किन-किन भारतीयों को नोबेल पुरस्कार अब तक मिल चुका है। लेकिन यहाँ पे हम बात करेंगे सर एस जो है सर चंद्रशेखर वेंकट रमन के बारे में। 1930 में इन्हें फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार मिला और ये वैज्ञानिक है, आपको पता है। रमन इफेक्ट के लिए इन्हें पुरस्कार मिला। किसके लिए मिला था? रमन इफेक्ट के लिए इनको पुरस्कार मिला था।
दोस्तों, आपके दिमाग में सवाल उठ रहा होगा, सर बहुत कुछ आपने बता दिया, अब आप ये भी बता दीजिए कि अगर हमें नोबेल पुरस्कार के लिए अगर कोई अप्लाई करना है फ्यूचर में तो हम कैसे अप्लाई करेंगे, उसकी प्रोसेस क्या होती है। तो मैं आपको बताता हूं, सुनिएगा। सितंबर महीने में, यानी जो सितंबर मंथ बीत गया, तो नॉमिनेशन के लिए इनविटेशन भेजा जाता है। फिर आपको डेडलाइन दी जाती है, बहुत समय बीत, मतलब सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और जनवरी तक। जनवरी तक आप नॉमिनेशन भर सकते हैं, तो आखिरी डेडलाइन जनवरी महीना होता है। अब क्या होगा, जो एक पैनल बैठती है मार्च अप्रैल महीने में वो अपनी परामर्श देगी, जून जुलाई महीने में सुझाव के साथ वो अपना रिपोर्ट लिख करके भेजेगी, सेंड करेगी, और सितंबर महीने में अकादमी को अंतिम उम्मीदवारों पर रिपोर्ट मिलती है। फिर अक्टूबर में वोटिंग होती है और वोटिंग में फिर विनर्स की घोषणा की जाती है। अभी अक्टूबर महीना चल रहा है और अक्टूबर महीने में आपको मैं नाम बता रहा हूं, लेकिन दोस्तों जो विनर्स होंगे ना उनको 10 दिसंबर को पुरस्कार मिलेगा और एक अवार्ड सेरेमनी होगी, सबको इनवाइट किया जाएगा, जो जो मैं आपको डेली विनर्स नेम बता रहा हूं, और फिर 10 दिसंबर को बुला करके सबको प्राइज डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों कल की भी बात मैं कर लूं कि 2 अक्टूबर को भी एक जो पुरस्कार मिल चुका है वो मेडिसिन के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में पुरस्कार मिल चुका है। और यहाँ पर ये है प्राइस कैटलिन और करिको, और यहाँ पर देख पा रहे हैं drew weissman, ये दो व्यक्ति हैं जिनको ये पुरस्कार मिला है मेडिसिन के क्षेत्र में। तो आज Physics के क्षेत्र में मिला है, कल मेडिसिन के क्षेत्र में मिला है। अभी बचे हुए चार और कैटेगरी हैं, तो मैं आपको अपडेट दे दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के लिए। दोस्तों एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछ रहा हूं, आप करंट अफेयर्स तो पढ़ते हैं, जाति गणना के आंकड़े जारी करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। और पीडीएफ के लिए, इस क्लास की पीडीएफ आप अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो Raja Gupta current affairs आपको सर्च करना है। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, कमेंट बॉक्स पर भी पिन की गई है, जहां से आप इसकी जो चैनल है आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप मेरे व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, मेरे इंस्टाग्राम चैनल को फॉलो कर सकते हैं और मुझे फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। इन सभी की लिस्ट मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स पे पिन की है। तो चलते हैं फ्रेंड्स, मिलेंगे फिर ऐसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के लिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।